नमस्कार दोस्तों, टीवी इंडिया में एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज हम बताएंगे झाड़ू के इस्तेमाल के नियम। जी हाँ दोस्तों, घर में आपने अक्सर ही मम्मी या बड़े बूढ़ों से सुना होगा कि झाड़ू को उल्टा मत रखो क्योंकि यह बुरा होता है, या फिर झाड़ू पर पैर मत रखो, लक्ष्मी माँ नाराज़ हो जाएगी। वास्तु में घर की हर चीज़ का बहुत महत्व होता है। झाड़ू से जुड़ी और भी कई बातें हैं जो आप नहीं जानते होंगे। दोस्तों, पौराणिक ग्रंथों में कहा गया है कि अंधेरा होने के बाद घर में झाड़ू लगाना अशुभ माना जाता है। जब परिवार का कोई सदस्य बाहर घर से जाए तो तुरंत झाड़ू लगाना भी अशुभ होता है। झाड़ू पर पैर नहीं रखना चाहिए। माना जाता है कि ऐसा करने से लक्ष्मी माँ रुष्ट हो जाती हैं। कभी भी घर में उल्टा झाड़ू नहीं रखना चाहिए, इससे घर में कलह बढ़ती है। झाड़ू को कभी भी घर से बाहर या फिर छत पर नहीं रखना चाहिए, घर में चोरी होने का भय होता है। अगर हम झाड़ू पर का आदर करते हैं तो यह महालक्ष्मी की प्रसन्नता का संकेत है। झाड़ू को हमेशा ऐसी जगह पर रखना चाहिए जहां से यह घर या बाहर के किसी भी सदस्य को दिखाई नहीं दे। घर में यदि कोई छोटा बच्चा अचानक झाड़ू लगाने लगे तो इससे अनचाहे मेहमान आने के योग्य बनते हैं। नया घर बनने के पश्चात उसमें पुराना झाड़ू ले जाना अपशगुन माना जाता है। सपने में अगर कोई नया झाड़ू लेकर खड़ा दिखे तो यह सौभाग्य का प्रतीक होता है। तो दोस्तों, कैसे लगी ये रोचक जानकारी हमें ज़रूर बताएं और आप हमारे इस चैनल में नए हैं तो इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें।